सुप्रभात प्यारे छात्रों। हमारी आज की इस कक्षा में जो पाठ हमने पिछली वाली कक्षा में आधा छोड़ा था, हम अपनी कविता को पढ़ रहे थे। कविता का आधा हिस्सा हमने समझा, कवि जो हमें बताना चाहते थे उसे हमने समझा। कवि एक मिसाइल को माध्यम बना के अपने मन की बात कल्पना के आधार पर कर रहे हैं, वो हमने देखा था। हमने अभी तक पढ़ा था कि किस तरीके से मिसाइल का प्रक्षेपण सफल सफलतापूर्वक हो जाता है और सभी समुद्री जीव जब वह बंगाल की खाड़ी में उतरती है तो समुद्री जीव उसकी आकार की, उसकी उपलब्धि की प्रशंसा करते हुए पूछ रहे हैं कि उन, उसे ये आकार किसने दिया। तब वह अपने निर्माण की कहानी सुनाते हुए कहती है कि मेरा ये आकार और मेरा जो भी रूप रंग है उसके पीछे वैज्ञानिकों की और अभियांत्रिकी यानी इंजीनियरों की बहुत बड़ी उपलब्धि, बहुत बड़ी लगन, बहुत बड़ा समर्पण, त्याग सब कुछ छिपा हुआ है। और वह अपनी सारी चीज़ बताकर उसके पीछे और भी बहुत कुछ है वो बताना चाहती है। वह बताना चाहती है अपने आगे के हिस्से में कि मेरे निर्माण में सिर्फ वैज्ञानिकों और इंजीनियरों का ही हाथ नहीं है, बल्कि उनके पीछे उनके परिवार वालों परिवार वालों का भी हाथ है। अगर वे सहयोग न करते तो किसी भी प्रकार से ये उपलब्धि भारत को मिलना नामुमकिन था। हमने अपनी जो पीछे वाली कक्षा में लास्ट लाइनें जो बोली पढ़ी थी वह थी कि अपना हित भूल कर इन सबने मिल किया मुझे जीवंत साकार, समुद्री जीव बोले क्या खूब दिया वैज्ञानिकों ने रूप आकार। इसी के आगे अग्नि बोलती है, नहीं केवल वे ही नहीं लगे थे इस काम में, मानो प्रेरणा और इच्छा देती है सफलता, प्रौद्योगिकी और परिश्रम करते सच सपना, पर मेरे सृजकों की पत्नियों माताओं ने भी की थी उनके राह की अड़चन कम। प्रौद्योगिकी यानी वैज्ञानिक उपकरणों संबंधी ज्ञान। अग्नि बोल रही है कि सिर्फ वैज्ञानिकों और इंजीनियरों की वजह से मेरे को ये रूप नहीं मिला है। अग्नि मिसाइल बोल रही है कि किसी की प्रेरणा और इच्छा से या परिश्रम से लक्ष्य मिलता है, लेकिन उसके पीछे भी बहुत से लोग होते हैं जिनका अप्रत्यक्ष रूप से बहुत बड़ा योगदान होता है। अग्नि कहती है कि सफलता पाने के लिए इच्छा और प्रेरणा का आवश्यक होता है, ठीक है, माना प्रेरणा और इच्छा देती है सफलता, यानी कि वो क्या कह रही है कि किसी भी सफलता को प्राप्त करने के लिए इच्छा और प्रेरणा का होना आवश्यक है। प्रौद्योगिकी का ज्ञान यानी वैज्ञानिक उपकरणों संबंधी जो ज्ञान है उसका होना भी आवश्यक है और परिश्रम भी सपना सच करने में सहायक होते हैं, किंतु इन सब में परिवारजनों का सहयोग भी आवश्यक है। और वह कहती है कि मुझे बनाने के लिए जो सर्जक हैं, जो वैज्ञानिक हैं, जो इंजीनियर हैं, उनकी माताओं और पत्नियों ने भी कभी अपने पुत्र और पतियों के मार्ग में बाधा बनने, बाधा नहीं बनी है, उनकी राह में बाधाएँ नहीं डाली हैं। उन्होंने जो उनके रास्ते में अड़चन आने वाली थी, हम जानते हैं कि आप लोग अपने घरों पर ही, घरों पर ही देखें कि आपके घर के मुखिया जब काम के बाहर जाते हैं, अगर वो भी एक निश्चित टाइम के बाद घर नहीं आते हैं तो आप लोग परेशान हो जाते हैं। अब वो अगर बाहर कुछ काम कर रहे हैं और अगर आप घर से बार बार फ़ोन करके उन्हें बुलाएँगे, किसी तरीके से मैसेज करेंगे या अपनी ज़रूरतें उनके ऊपर डालेंगे कि पहले ये काम कर दीजिए या वो काम कर दीजिए, तो उनका अपना जो काम है वो कहीं बाधित होगा, है ना। तो वही स्थिति है कि जब अब वैज्ञानिक और अभियांत्रिक मिसाइल्स के निर्माण में जुटे तो घर के लोगों ने ये सारा काम नहीं किया ना उन्हें बार बार घर की जिम्मेदारियों का एहसास दिलाया कि आपको ये काम भी करना है या वो काम भी करना है या घर को भी आपकी ज़रूरत है। उन्होंने अपनी तरफ से उन लोगों को बिल्कुल ही फ्री कर दिया कि हाँ, आप अपना काम अपनी तन्मयता से करो, हमारे अपने घर का काम हम लोग अपनी जिम्मेदारी खुद देख लेंगे। तो एक तरीके से उनके मार्ग में उन्होंने बाधाएँ नहीं डाली थी। तो इसीलिए कवि अग्नि कह रही है कि मेरे सर्जकों की पत्नियों माताओं ने भी की थी उनके राह की अड़चन कम। इस तरीके से अपनी जिम्मेदारियाँ न बताते हुए उनके रास्ते की बाधाएँ भी उन्होंने कम की थी। करती रही दीप जलाकर मौन प्रार्थना सफलता की उनकी, हर दिन आशा के दीप जलाए, आशीषों से उनकी जुड़ी थी करोड़ों आशाएँ। अग्नि कहती है कि घर की जो औरतें थी, बच्चे थे, माताएँ थी, वे सब सफलता के लिए आशा के दीप, आशा के दीप यानी उम्मीद कि हाँ ये काम पूरा होगा, ऐसे दीप जलाकर प्रभु से प्रार्थनाएँ करती रही और उन्हें आशीर्वाद देती रही, ठीक है, कि हाँ तुम्हारा काम जल्दी पूरा होगा। आशीषों से जुड़ी थी उनकी करोड़ों आशाएँ और इन्हीं आशीर्वादों से, इन्हीं उम्मीदों में बहुत सारी करोड़ों आशा, बहुत सारे उम्मीदें उन लोगों की भी जुड़ी हुई थी कि कैसे भी करके इन लोगों ने जो सपना देखा है वह सपना पूरा हो जाए। प्रेमिका का प्यार, बच्चों का स्नेह।
आशीष बड़ों का, प्रकाश पत्नियों के प्रदीप्त दियों का, देखा एक प्रकाश तेज चमक सरीखा, उम्मीद और प्रेम से परिपूर्ण। आगे अग्नि कहती है कि इन सब में प्रेमिका और बच्चों का प्यार, बड़ों का आशीर्वाद, पत्नी द्वारा जलाए गए उम्मीदों के दिए, आशा के दिए, इन सबने मेरे निर्माण में बहुत बड़ा सहयोग दिया है। मेरा जन्म उन्हीं की प्रेम से, उन्हीं के आशीर्वादों से हुआ है। इनके बिना ये संभव नहीं था। आगे अग्नि कहती है, जब महिलाएँ और पुरुष हो एक साथ, प्रेम और समझ बूझ आती एक साथ, जगमगाते हैं दीप आशा और सृजन के, जन्म लेती है पवित्र सशक्त अग्नि, देश का विकास गौरव और समृद्धि है बढ़ती, देख चारों ओर अग्नि ने लिया गहरा श्वास, बोली उनसे जो खड़े थे वहाँ, जन्मी हूँ मैं अपने सर्जकों की पत्नियों और माता के जलाए दीपों से। इसी के आगे अग्नि कहती है कि मेरे इस निर्माण में स्त्री और पुरुषों का बराबर सहयोग है। स्त्री और पुरुषों का सहयोग कैसे? कि जिस तरीके से पुरुष पुरुष अपने कर्म क्षेत्र पर जाकर बड़ी लगन के साथ अपने सपने को साकार करने में लगे रहे, समर्पण भाव उनका हर हर तरीके से भूल समर्पण हो जाना अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, न नींद की पता है, न भूख प्यास का पता है, न समय का पता है, बस जो एक लक्ष्य उन्होंने साध लिया, एक जो आ, सोच लिया कि हमें ये निर्माण करना ही है, और उसमें वो अपना तन्मय तन्मय होकर उस लक्ष्य को प्राप्त करने में लगे हुए हैं। अपनी हर एक इच्छा को त्याग कर कर, अपनी हर एक तरीके से अपने जीवन का हर एक क्षेत्र उस लक्ष्य के प्रति समर्पित करके, ठीक है, तो वहीं पर उनके घर की स्त्रियाँ उन्हें घर की जिम्मेदारियों से फ्री करती है, उनकी घर की जिम्मेदारियाँ उन पर नहीं डालकर घर की कोई चिंता उन तक नहीं पहुंचाती है और अपना काम बड़ी बखूबी निभाती है। साथ ही हरदम उन्हें जो एक प्रेम समर्पण चाहिए वैज्ञानिक और इंजीनियरों को, वही इंजीनियर इंजीनियर्स को और वैज्ञानिकों को वो देती है और उनके लिए आशाओं के दीप जलाती है। तो इसी वजह से अग्नि कह रही है कि जब महिलाएँ और पुरुष हों एक साथ, कि जब ये दोनों आपस में एक साथ मिलकर परस्पर समझबूझ से, यानी एक दूसरे को समझते हुए, एक दूसरे के मन की भावनाओं को समझते हुए उनके लिए रास्ते निकालें और प्रेम और प्रेम से रहें, तो ही नए निर्माण की आशा बनती है और तभी अग्नि भी जन्म लेती है। कहने का अभिप्राय ये है कि स्त्री और पुरुष दोनों के सहयोग से विकास और उन्नति संभव है।
उन दोनों के सहयोग होने पर ही विकास और उन्नति संभव है। इससे ही देश में समृद्धि आती है। इसी के साथ अग्नि एक गहरी सांस लेती है और अपने पास खड़े लोगों को वो कहती है कि पत्नियों और माताओं का आभार व्यक्त करती है और कहती है कि इन्हीं के जलाए हुए आशाओं से, आशा के दीपक से ही मेरे निर्माण में, निर्माण संभव हुआ है। मेरे निर्माण में घर की पत्नियों और माताओं का बहुत बड़ा योगदान है। इन दो स्त्री और पुरुष के साथ मिलने पर ही विकास संभव है, अन्यथा नहीं। मुझे आशा है कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसी के साथ धन्यवाद।